लो फ्रेंट्स वेल्कम बेक टू माई चैनल फ्रेंट्स आज है नौमी और इस दिन में सारी तयारिया कर रही हूँ यह व्लॉग मैं आपके पास थोड़ा लेट ही पहुचा रही हूँ क्योंकि अपलोड करने में मैंने थोड़ा टाइम लगा दिया तो बस आज मैं आपको द लेट तो हो गया है पर कोई बात नहीं आप लोगों की फर्माइश को भला मैं कैसे मना कर सकते हूं तो इसलिए बस मैंने सोचा कि अगर आपने बोला है तो मुझे तो वीडियो अपलोड करनी ही पड़ेगी इसलिए बस मैंने रेडी कर ली वीडियो इनको मैंने बॉइल कर थी क्योंकि अभी तुछी का टाइम है तो जल्द यल्दी सब कुछ करना पड़ता है और शोची मुनने में बहुत जाधा टैम लग जाता है तो इसलिए मैं रात में ही ये तैयारी कर ली थी थी सुजी मैंने पुन के रख ले दी और इसके जो ड्राइप फूर्स हो गläरा जो डालने हैं इसमें बदाम, काजु वगेरा और नार्यल वगेरा जो डालना है वह भी मैंने रात में ही तरेड़ी कर लिया था तो इससे क्या होता है तो यह जो एक्स्ट्र वाला काम है यह पहले ही अगर निप्टा लो तो सुबह करना फिर बहुत इसी हो जाता है यह मैं किश्मिश निकाल के इसमें डाल रही हूं बागी सब मैंने कट करके पहले ही रखवा दिया था यह तो अब अल्मोस्ट मेरा हलवा हो चुका है रेडी मै पूड़ी के लिए आटा गूत् ए मैं मैं निकाल लोगी किसी अब निकालऊ है कि एम पूरी के लिए लिए रखाकंगों बोकर अच्छा सेट हो जाता है तो इसको सेट करने के लिए रख दोंगी, मैं में अब्चा मेरा हो चुका है हलवा मैं अब निकालूंगी किसी और बरतन में क्योंकि इसमें मुझे और सामान भी बनाना है सबजी बनानी है, चने भूनने है, वो फ्राई करने हैं मुझे जो मैंने अभी उबाल के रखे दे तो मैं हलवा निकाल के रख रही हूँ अलग बरतन में चने बनाने के लिए मैंने मसाला रेडी कर लिया है बस यह भी तैयार ही है अल्मोस्ट क्योंकि चने बॉइल हो रखे हैं अब इनको फ्राई करना बागी है इसी बीच मैं सबजी के लिए मसाला रेडी कर रही हूँ टमाटर वगेरा काट के रख देते हूँ ताकि सबजी मेरी बहुत जल्दी से रेडी हो जाए मैंने आलू उबाल कर रख लिये हैं बस मसाला तयार करना है थोड़ा इसमें मेरे पती देव भी हाथ बटा रहे हैं इनको मैंने बोला कि चलो तुम मसाला भूनो मैं तब तक बच्चों को रेडी कर देती हूँ बस इन्होंने मसाला भूना और निकल गए बाहर की चिचन से पांच मिनट का ही सही पर इनकी हेल्फ हो जाती है तो अच्छा सा लगता है क्योंकि मैंने इस तब तक बच्चों को रेडी कर दिया था अब मैंने पूरी के लिए गोलियां बना ली हैं बस पटाफट से अब मेरा पूरी पेलने के काम रहे गया है इसको मैं कर दूंगी तो झाल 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 खाने की तैयारी तो मेरी हो चुकी है complete बच्चों के लिए मैंने समान निकाल दिया है जो जो मुझे बच्चों को देना है बच्चों को सिंगार का सामान उनके मेकप वगरा का बाकी जो बच्चों को पसंद है मैंने कुछ चीज़े वो भी रखी है इस बार मेरा मन था रेडी कर दिया है थालिया उनकी सजा दी है ताकि फिर थालिया सजाने में थालियों में खाना रखने में मुझे टाइम वेस्ट ना करना पड़े मैं बच्चों की सेवा अच्छे से कर पाऊं तो बस आप मैं रेडी कर रही हूं सब बच्चों को टीका वीका लगाना जो का कि फेडिए मेरा कि अब तेडिगा एफ यब लोर खौंब अब कर दो अब अब टूंब टूर शौर ऑजर कर थे हैं पर टूर औ टूर टूर टू तूर टूर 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 जूर अबतू कर दो त। अँञ कर दो दोगा जगा है करी प्लेंदीज, क्याना प्लेंदी, क्या है, थैसके जा हिएंगे झाउस, करें झाईराइब झाईब घ्याँ, क्याईब जा रखलोग जाका हूंगा हूंगा हैं हुग। झाल झाल लाल हमार कालो मुट जह बगला कर रहाँ कि वो तसदोस्ते हो नहाँ कि अंगा जहाँ कि अची जह भी युट से जह दूगए दो झाम समया कि वो रहां कि आला कि आला कि अटते हैं ऊजर जोग बाल वाल खाना भी मैंने बच्चों के सामने रख दिया है थालिया बस बच्चों ने ठोड़ा ही खाया क्यांकि ज् collecting बच्चे सुबे सुबे का टाइम है तो बच्चे उतना ज्यादा नहीं खाप Пाते बाकी वो लोग घर पे ले गए थे और जो सामान है वो सारा मैंने बच्चों को दे दिया कर दो ले खिर के खिर को लेगई है तो 끊 से द arbitijkा दो साय को अजर को ले जैए है तो को बाद बगष। यह तो आ़ झा इाली सामा हम डो तो कर दो अग। अबात का है चाहरे यो को कर दो फो बात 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 था कुछ खब्ड़ा है बस आप मेरा सब काम हो चुका है कम्प्लीट अब मैं जाओंगे खाना खाने के लिए हम सब खाना खाएंगे आप भी खा लीजिए ये लेजिए हप के लिए भी मैंने रख दिया है खाईए और मुझे बताईएगा कैसा बना है और कैसा लगा मेरा आज का व्लॉग मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा बाई बाई टेक कियर